Hello traders, welcome to Trendline Stocks. और देखिए, एक पेनी स्टॉक के बारे में इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं। जी हाँ, एक पेनी स्टॉक, वैसे मैं जनरली कभी भी रिकमेंडेशन आपको नहीं देता हूं किसी भी पेनी स्टॉक के अंदर पैसा लगाने की, और इस स्टॉक के अंदर भी मैं आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूं, लेकिन नॉलेज लेना आपको बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए, जब ऐसा कोई स्टॉक निकल के आए जो मात्र बारह से पंद्रह दिन के अंदर दो रुपए का ये स्टॉक हुआ करता था और आज सात रुपए से ऊपर ये ट्रेड हो रहा है। और SHARE MARKET में देखिए स्टॉक ने बिल्कुल यहां पर एक तरीके से आग लगा दी है और जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं, जो बिल्कुल नोविस हैं स्टॉक मार्केट में, वो कई गुना ज्यादा इसके अंदर इंटरेस्ट ले रहे हैं, क्योंकि देखिए नॉलेज के अभाव में गलत कदम उठा लिए जाते हैं स्टॉक मार्केट में, जो आगे चल के काफी ज्यादा बड़ा नुकसान भी आप लोगों का कर सकते हैं। बट आपको इंफॉर्मेशन बिल्कुल रखनी चाहिए कि कंपनी क्या है और किस वजह से इतनी जबरदस्त यहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाई है इस स्टॉक ने। ग्यारह से बारह दिन के अंदर ही ये स्टॉक बहुत जबरदस्त तेजी के साथ में आज सात रुपए के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। और लगातार देखिए जब कभी ऐसी न्यूज आती है किसी भी स्टॉक के अंदर तो अपर सर्किट्स ही लगते हैं, और इस कंपनी के अंदर भी, इस स्टॉक के अंदर भी हमने अपर सर्किट्स ही लगते हुए देखे हैं। तो देखिए मुझे इंफॉर्मेशन बहुत सारी देनी है इस वीडियो के अंदर इस स्टॉक के लिए, इसलिए ज्यादा देर तक नाम आपसे नहीं छुपाऊंगा, मैं आपको नाम बता देता हूं क्या है इस कंपनी का और फंडामेंटल्स भी कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट होगी वो न्यूज जो एक आर्टिकल के थ्रू मैं आपको यहां पर देने जा रहा हूं, क्योंकि देखिए ये वो न्यूज है जो आने वाले टाइम में रिलायंस जैसी बड़ी कंपनी को, अमेजन जैसी बड़ी बिग जो ई कॉमर्स कंपनीज हैं उनको टक्कर दे सकती है अगर ऐसा हुआ तो। तो सबसे पहले आपको लेके चल रहा हूं इस कंपनी के बेसिकली फंडामेंटल्स पर, एंड there after मैं आपको वो न्यूज आर्टिकल पूरा दिखाऊंगा। देखिए यहां पर मैं बात कर रहा हूं टाटा टेली सर्विसेज लिमिटेड की। महाराष्ट्र बेस्ड ये कंपनी है और टाटा की बहुत छोटी कंपनी है जो लगातार लॉस जनरेट कर रही है कंपनी। लेकिन देखिए कंपनी का काम क्या है, टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के अंदर ये कंपनी काम करती है and wireless and wired broadband services, lease services जो होती हैं उसको प्रोवाइड कराती है, और हिंदुस्तान की number one toll free number provided company है ये। जो टोल फ्री नंबर्स आप कई बार देखते हैं कंपनीज के, वो सर्विसेज भी ये कंपनी प्रोवाइड कराती है। इसके फंडामेंटल्स में अगर बताऊं तो बहुत ज्यादा वीक है। टाटा ग्रुप की कंपनी होने के बावजूद भी देखिए यहां पर आपको मैं कुछ फंडामेंटल्स दिखा रहा हूं जो काफी ज्यादा आपको निराश करेंगे, लेकिन ये चीज इंपॉर्टेंट होती है जानना। तेरह सौ पिचानवे करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है इस कंपनी की। आरओई और आरओसी कुछ भी नहीं दिया हुआ है। बुक वैल्यू की बात करेंगे तो माइनस एक सौ छह रुपए है। आप सोचिए किसी कंपनी का बुक वैल्यू माइनस में होना उसके क्या मायने होते हैं। इंडस्ट्री का पी यहां पर बाईस दिखा रहा है। सेल्स अगर एक हजार अट्ठाईस करोड़ की इन्होंने करी है तो उसके ऊपर 1178 करोड़ का लॉस कंपनी को हुआ है। प्रमोटर्स होल्डिंग है 74.4 परसेंट, लेकिन देखिए प्लेज परसेंटेज बिल्कुल जीरो है। कंपनी के ऊपर कर्जा है बहुत भारी भरकम, लगभग 17,000 करोड़ रुपए का। सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे माइनस में 18 परसेंट है। डिविडेंड कुछ भी दे ही नहीं सकती कंपनी, इतने ज्यादा भारी नुकसान में है और फेस वैल्यू दस रुपए है। तो यह है ब्रीफ फंडामेंटल्स इस कंपनी के। अब बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए ध्यान से देखिएगा, एक आर्टिकल आपको दिखा रहा हूं यहां पर बिजनेस टुडे का, जो जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने सुना होगा देखिए टाटा सुपर ऐप लॉन्च कर रहा है एक, और उस सुपर ऐप को लॉन्च करने का बेसिस क्या है वो आपको समझने की जरूरत है, क्योंकि अमेजन और रिलायंस जियो मार्केट में अब आ गए हैं जो डायरेक्टली कंज्यूमर के साथ कनेक्ट हो रहे हैं और मार्केट के अंदर अपनी पकड़ बना रहे हैं। उसी चीज को ध्यान में रखते हुए टाटा अपनी एक सुपर ऐप लॉन्च करने जा रहा है, जिसमें टाटा अपने जितने भी प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करता है वो सारे के सारे शोकेस करेगा, यानी कि एक तरीके से एक दुकान आप लोगों के सामने आप लोगों के मोबाइल पर आ जाएगी, ई शॉप, जिसको नाम दिया जाएगा टाटा सुपर ऐप का। इसके बाद देखिए टाटा के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे तनिष्क ज्वेलरी का है, टाटा क्रोमा के देखिए इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेज हैं, जैसे टाइटन वॉचेज हैं, इस तरह की तमाम जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सबको कंज्यूमर एक ही प्लेटफॉर्म पर देख पाएंगे, वहां से ऑर्डर कर पाएंगे, वहां से परचेज भी कर पाएंगे। तो वो टाटा के लिए भी बहुत सहूलियत हो जाएगा और एक ही कंज्यूमर का देखिए डेटाबेस कई सारे बिजनेसेस में वो लोग यूज कर सकते हैं। तो यहां पर हैंड इन हैंड वाली सिचुएशन हो जाएगी कि कंज्यूमर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा किसी एक प्लेटफॉर्म पे टाटा के सारे प्रोडक्ट्स को शोकेस करना, देख पाना और उनके साथ परचेजिंग कर पाना उसके अकॉर्डिंग। और टाटा के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि वो एक बहुत बड़ा डेटाबेस संभालने जा रहे हैं और शायद इसकी वजह से इनकी जो सेल्स है वो काफी अच्छी बढ़ती हुई दिखाई देगी। अब इस टाटा सुपर ऐप का टाटा टेली सर्विस से क्या कुछ लेना देना है वो इसके अंदर जानने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, the loss making Tata tele services could provide technical support and enterprise solution for the Tata group's upcoming super app, which is all set to launch before the year end. The Tata Group aims to bring all its products and services into a single app called Super App. इस साल के खत्म होने से पहले पहले वो सुपर ऐप लॉन्च कर दी जाएगी टाटा की तरफ से, और उसकी जो बैकबोन है, जो स्ट्रक्चर है, वो सारा कुछ टाटा टेली सर्विसेज संभालेगी। इनकी खुद की इन हाउस कंपनी है टाटा टेली सर्विसेज, इसलिए किसी बाहर की कंपनी को इनको हायर करने की जरूरत नहीं है। इसी वजह से देखिए यहाँ कहा जा रहा है कि यहाँ पर टाटा टेली सर्विसेज जो है वो रैंप अप होती हुई दिखाई दे सकती है इस न्यूज के चलते। और वाकई में अगर ऐसा होता है, इनको वाकई में किसी थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं पड़ती, टाटा टेली सर्विसेज इस सुपर ऐप को संभालती है, तो फिर यहां पर देखिए आपको वाकई में बहुत बड़ी लेवल्स, बहुत बड़े स्ट्रक्चर इस कंपनी का आपको आते हुए दिखाई दे सकता है। मैं आपको बता देता हूं 2014 से लेके अभी तक टाटा ने लगभग छियालीस हजार पांच सौ पिचानवे करोड़ इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट करे हैं, लेकिन सारी की सारी वो कोशिशें नाकाम गई हैं। ये कंपनी लगातार लॉस बनाती हुई नजर आई है। इससे पहले देखिए भारती एयरटेल के साथ भी इसका मर्जर था, लेकिन इसका डी मर्जर हो गया भारती एयरटेल से। उसके बाद में यहां पर 37 करोड़ का इस Q1 इस ईयर में इन्होंने PBILTD यानी कि profit before interest lease depreciation and tax यहां पर करके दिखाया। इसकी जो अर्निंग है अठारह सौ अट्ठावन करोड़ की इसकी अर्निंग थी FY20 की, और इन्होंने टोटल जो लॉस फेस किया था उस फिस्कल ईयर में वो था 13,325 करोड़ रुपए का। तो इतनी ज्यादा बुरी हालत इस कंपनी की अभी फिलहाल दिखाई दे रही है। This super app will require a technical backbone and Tata Teleservices will be able to provide this service. This will help Tata Teleservices to revive its fortunes. तो ये इंपॉर्टेंट चीज यहां पर देखिए निकल के आती है इस कंपनी के बारे में। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्या है कि अभी बेसिकली ये, अ, कुछ तकरीबन 19 टेलीकॉम सर्कल्स के अंदर कंट्री के अंदर यहाँ कामकाज कर रही है। Wire lines and wireless networks provide कराती है GSM, CDMA, 3G platforms के ऊपर, खासकर महाराष्ट्र में। उसके बाद देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट क्या चीज निकल के आती है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस पूरे आर्टिकल में कि Tata group is aiming to up the ante in India's digital space and take on rivals such as Reliance Jio, Amazon and Flipkart by rolling out super app. जो Flipkart, Amazon and Reliance Jio से जबरदस्त यहां पर टक्कर मिलने वाली है, उसके सामने अपने प्रोडक्ट की सेल बनाए रखना, और इतना बड़ा स्ट्रक्चर है टाटा का, इलेक्ट्रॉनिक्स में अलग है, ज्वेलरी में अलग है, वॉचेस में अलग है, इसके अलावा जो इनके कंज्यूमेबल्स अलग प्रोडक्ट्स आते हैं उनकी इतनी बड़ी कैटेगरी है, उन सबको देखिए वन ऑन वन कंज्यूमर के सामने बार-बार दिखाना, वो उसी एम को बेसिकली यहां पर ध्यान में रखते हुए इस सुपर ऐप को लॉन्च किया जा रहा है। तो अल्टीमेटली इनके जो राइवल्स होंगे वो रिलायंस जियो और अमेजन होगा। फ्लिपकार्ट क्यों नहीं होगा वो मैं आपको बताता हूं। देखिए फ्लिपकार्ट के अंदर 66% की जो हिस्सेदारी है वो वॉलमार्ट की है, और वॉलमार्ट अब टाटा ग्रुप के साथ में एक जॉइंट वेंचर कर सकता है, यानी कि इस सुपर ऐप के अंदर वॉलमार्ट का बहुत बड़ा निवेश आ सकता है, ऐसा यहां पर कहा जा रहा है। Tata group is currently in talks with potential investors to pick up stakes in the online platform and Walmart could pick up a large piece of the pie. Report says Walmart is also in talks with Tata Group to pump 20 to 25 billion in Tata Group's all in one app. आप समझिए 20 से 25 बिलियन यूएस डॉलर्स का यहां पर निवेश आ सकता है वॉलमार्ट की तरफ से सीधे-सीधे रिलायंस को और अमेजन को टक्कर देने के लिए। The proposed large stake could see Walmart pumping into 20 to 25 billion US dollars, overtaking its 66% stake purchase of Flipkart for 16 billion in 2018. देखिए सबसे बड़ा निवेश अब तक का वॉलमार्ट का था 2018 में, जो 16 बिलियन डॉलर्स पंप करे थे इन्होंने फ्लिपकार्ट में, उससे भी बड़ा यहां पर निवेश टाटा के साथ में अब वॉलमार्ट कर सकता है। देखिए सिर्फ खबरें हैं, हो सकती है।
If this follows through then the super app could be a joint venture between Tata and Walmart. तो ये सुपर ऐप बेसिकली एक जॉइंट वेंचर हो जाएगा टाटा का और वॉलमार्ट का। और मुझे ऐसा लगता है कि देखिए अब उसके बाद में यहां पर कंज्यूमर्स की हो जाएगी बिल्कुल बल्ले बल्ले, क्योंकि उनको मिलेंगे बहुत ही शानदार ऑफर्स और जो राइवलरी है उनके सामने बढ़ जाएगा कंपटीशन। ये सारी चीजें देखिए इसलिए इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो डेफिनेटली यहां से एक नए लेवल्स चालू हो जाएंगे टाटा टेली सर्विसेज के लिए। Tata group already has its presence online with Tanishq jewellery stores, Titan watches, Star Bazaar, supermarkets, a joint venture between Starbucks, Taj Hotels, Westside, Tata Cliq, Tata Sky, Croma and Star Quick, all of which might be clubbed under the online platform. The group has the largest franchise of own brands as compared to Jio and Amazon. तो इतने सारे ब्रांडिंग के साथ में अलग-अलग बिजनेसेस टाटा कर रहा है जो अब एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के एक ही साथ क्लब करके आपके सामने यहाँ पर प्रोवाइड होंगे। मतलब अगर आपको ताज होटल्स के अंदर कोई रूम बुक कराना है तो भी उसी सुपर ऐप से होगा, अगर आपको स्टारबक्स की कॉफी बेसिकली ऑर्डर करनी है तो भी वहीं से होगा, अगर आपको टाटा क्लिक से कुछ ऑनलाइन सामान मंगवाना है तो भी उसी ऐप से होगा। तो देखिए ये बहुत बड़ी ब्रांडिंग है जो टाटा के पास ऑलरेडी थी, लेकिन उसको यहां पर ई कॉमर्स पे लाया जा रहा है सो that कि जियो और अमेजन को सीधे सीधे टक्कर दी जाए। तो ये इंपॉर्टेंट है। देखिए इस पूरी की पूरी टाटा टेली सर्विसेज की कहानी में आपको यही चीज मैं दिखाना चाह रहा था कि वॉलमार्ट का पीछे से यहां पर बैक आती हुई नजर आ रही है, जो इस कंपनी को अब आगे की तरफ ड्राइव कर सकती है। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूंगा देखिए ये सारी न्यूज है, अभी तक इसके पीछे कुछ सॉलिड बैकग्राउंड नहीं है, अनटिल अनलेस कोई न्यूज ऐसी ना आए, जब तक कंपनी खुद ऐसी कोई चीज कम्युनिकेट ना करे तब तक हमें यहां पर कोई भी स्टेक लेने से बचना चाहिए। अब मैं आपको दिखाता हूं देखिए किस तरीके से यहां पर बिजनेस हुआ है टाटा टेली सर्विसेज में आज के दिन। सात रुपए दस पैसे पर क्लोजिंग है, four point four one percent ऊपर है ये, और अपर प्राइस बैंड इसके अंदर लगा है, यानी कि सर्किट इसके अंदर लगा है। यही है इसका 52 वीक नया हाई सात रुपए दस पैसे का। देखिए एक रुपए अस्सी पैसे का 52 वीक लो जो अप्रैल में इसने लगाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस देखिए, क्योंकि सर्किट लग गया, कुछ ट्रेडिंग नहीं हुई है, तो जिन लोगों ने स्टॉक लिया वो फ्रीज हो गए हैं। पांच लाख सड़सठ हजार एक सौ सोलह शेयर्स यहां पर आते हुए दिखाई दिए हैं इस क्वांटिटी के अंदर। तो यहां पर देखिए सर्किट्स लग रहे हैं चार्ट से ऊपर अगर आप देखेंगे लगातार यहां पर नाइनटीन्थ अक्टूबर के बाद में सर्किट्स ही लगते हुए दिखाई दिए। और ये जो आर्टिकल मैंने अभी आपको दिखाया ये भी नाइनटीन्थ अक्टूबर का है। तो जब ये न्यूज आई देखिए तो उसी के बाद से यहां पर लगातार सर्किट्स लग रहे हैं पांच पांच परसेंट के। तो ये बेसिकली वॉल्यूम्स के साथ में यहाँ पर लोग अपनी पोजीशन जरूर बना रहे हैं, लेकिन उनको अभी निकलने का मौका नहीं मिल रहा है। तो मैं बिल्कुल भी आपको राय नहीं दे रहा हूं, रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूं कि इस PENNY STOCK के अंदर आप पैसे लगाएं, क्योंकि जब तक कोई सॉलिड ग्राउंड नहीं मिलता तब तक हमें र्यूमर्स के ऊपर, न्यूज के ऊपर ऐसे छोटे कंपनी में जो बेसिकली लगातार लॉस कर रही हो वहां पर पैसे नहीं लगाने चाहिए। रेस्ट अगर कोई भी इसके अंदर अपडेट आती है तो डेफिनेटली मैं टाइम टू टाइम आप लोगों के साथ में वीडियो के जरिए शेयर करता रहूंगा। तो ये देखिए वीडियो था TTML यानी कि टाटा टेली सर्विसेज महाराष्ट्र लिमिटेड के बारे में।
जो बेसिकली 12 से 15 दिन के अंदर दो रुपए से सात रुपए पर पहुंच गया। तो इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।